हेलो गाइस, welcome back. स्वागत है आप सभी का एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में, जहां पर आज के इस वीडियो में हम लोग फिर से डिस्कस करने वाले हैं stockmarket के एक और इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। तो हमेशा की तरह आज का जो वीडियो है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले इस वीडियो को कर देना लाइक, शेयर, इसी के साथ साथ इस चैनल को करो सब्सक्राइब। इंडियन stockmarket में डीसीएक्स सिस्टम्स के आईपीओ की एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुकी है और डे वन पे ही इस कंपनी का आईपीओ जो है वो 2.9 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। अगर आपने अभी भी इस कंपनी के आईपीओ के लिए अप्लाई नहीं किया है तो अभी भी चांस है आप अप्लाई कर सकते हैं। demat account ओपन करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर मैं इस कंपनी की ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूं तो इस कंपनी का करंट ग्रे मार्केट प्रीमियम भी काफी ज्यादा है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बहुत सारी फाइनेंशियल एंटिटीज पर फाइन लगाया है, पेनल्टी लगाई है। इसमें से सबसे बड़ी पेनल्टी है 1.76 करोड़ की, जो कि लगाई गई है वक्रांगी पर, क्योंकि इन सारी फाइनेंशियल एंटिटीज ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कुछ कंप्लायंस को फॉलो नहीं किया था। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर आता है LIC हाउसिंग फाइनेंस, जिसको 5 लाख करोड़ की पेनल्टी लगी है। इससे पहले भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बहुत सारी एंटिटीज पर फाइन लगाई थी। एल एंड टी यानी लार्सन एंड टुब्रो का भी क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुका है और इस कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स इंक्रीज हो चुका है 26% से। क्वार्टर टू में कंपनी को 2819 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है और वहीं पर एल एंड टी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन भी इंक्रीज हुआ है 22% से। एल एंड टी का बिजनेस काफी तेजी से ग्रो करते जा रहा है और यहाँ पर एल एंड टी के शेयर्स के प्राइस में भी अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दी है। और अगर आप अभी भी एल एंड टी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले 3 से 5 साल में आपको काफी अच्छे रिटर्न कमाने को मिलेंगे। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना है। इंडियन रुपए की वैल्यू लगातार गिरते ही जा रही है। अगर मैं अक्टूबर में डॉलर के कंपैरिजन में इंडियन रुपए की वैल्यू गिरी है 1.8% से, जो कि सबसे ज्यादा है। और अगर 1985 से आज तक के रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो इंडियन रुपी एक महीने में इतना ज्यादा कभी भी नहीं गिरा था, ये पहली बार हो रहा है। और इस चीज का अल्टीमेट इंपैक्ट पड़ा है इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व पर और इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व भी कम होते जा रहा है। और तो और ये इंडिया के लिए पैनिक की सिचुएशन क्रिएट करता है, क्योंकि जिस तरीके से इंडिया का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कम होते जा रहा है, वैसे तो लग रहा है कि इंडिया में इन्फ्लेशन की रेट भी बढ़ते जाएगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जिस ई रुपी की बात की थी वो ई रुपी जो है वो 1 नवंबर 2022 से लॉन्च होने वाला है, मतलब कल से। तो सबसे पहले डिजिटल रुपी का इस्तेमाल किया जाएगा होलसेल मार्केट में और लगभग एक महीने के बाद इस ई रुपी को लॉन्च किया जाएगा रिटेल कस्टमर्स के लिए और हर कोई इस इंडियन ई रुपी को इस्तेमाल कर पाएगा। और ई रुपी को लॉन्च करने के इस प्रोजेक्ट को नाम दिया गया है पायलट प्रोजेक्ट। अब मैं आपको बताता हूं इंडियन रुपी की परफॉर्मेंस, वो भी डे बाय डे बेसिस पर। आज जब इंडिया का मार्केट क्लोज हुआ था तब इंडियन रुपी की वैल्यू थी एटी टू रुपीज सेवेंटी एट पैसे और सिर्फ और सिर्फ एक दिन के अंदर अंदर ये जो इंडियन रुपी की करेंसी है वो डॉलर के कंपैरिजन में 0.28% से गिर चुकी है। अब यहाँ पर देखना यह है कि इंडियन रुपी कितना ज्यादा गिरता है और अगर ऊपर आता है तो कितने ज्यादा लेवल पर ऊपर आता है। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में इन्फ्लेशन काफी तेजी से बढ़ते जा रहा है और तो और इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल में लाने के लिए 4 बार पहले भी रेपो रेट को इंक्रीज कर दिया गया है। लेकिन यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के रिसर्च रिपोर्ट का यह कहना है कि अगर इन्फ्लेशन काबू में नहीं आता है तो यहाँ पर एक बार फिर से रेपो रेट को इंक्रीज करना पड़ेगा। अगर फिर से एक बार रेपो रेट इंक्रीज होती है तो मार्केट में लिक्विडिटी जो है वो बहुत ही कम हो जाएगी। अगर मार्केट में लिक्विडिटी कम होती है तो stockmarket पर इस चीज का नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है और इसी के साथ साथ इसका इंपैक्ट इंडिया के stockmarket पर भी पड़ सकता है। फ्लिपकार्ट की पेरेंट कंपनी वॉलमार्ट का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो इंक्रीज होते जा रहा है, लेकिन कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है वो गिरते ही जा रहा है। कंपनी को लगातार लॉसेस हो रहे हैं और फाइनेंशियल ईयर 2022 में वॉलमार्ट को 300 करोड़ का लॉस हुआ है और वॉलमार्ट का रेवेन्यू जो है वो 6.9 परसेंट से इंक्रीज हुआ है, जिसका वैल्यू है 5300 करोड़ के आसपास। अब वॉलमार्ट के शेयर्स में जो गिरावट स्टार्ट हुई है, ये गिरावट यहीं पर रुकेगी नहीं, वॉलमार्ट के शेयर्स और भी ज्यादा गिर सकते हैं क्योंकि मार्केट की कंडीशन ही ऐसी है। एक तरफ इन्फ्लेशन बढ़ते जा रहा है, दूसरी तरफ कंपनी के फिक्स्ड कॉस्ट की वजह से ये सारे लॉसेस हो रहे हैं। तो मुझे तो ऐसा लगता है कि कंपनी के शेयर्स की प्राइस जो है वो और भी ज्यादा गिरेगी। टेक महिंद्रा का भी क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन टेक महिंद्रा के क्वार्टर टू के रिजल्ट में टेक महिंद्रा का जो प्रॉफिट है वो गिरते ही जा रहा है। करंटली कंपनी का नेट प्रॉफिट जो है वो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 8.5% से गिर चुका है और इस चीज का इंपैक्ट जो है वो इस कंपनी के शेयर्स की प्राइस पर भी देखने को मिला है और इस कंपनी के शेयर्स की प्राइस में भी मैसिव डाउनफॉल आया है। लेकिन अगर आप टेक महिंद्रा के शेयर्स में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि कंपनी के शेयर जो है वो काफी ज्यादा गिर चुके हैं और अगर आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फ्यूचर में आप बहुत अच्छे रिटर्न कमाएंगे। मारुति सुजुकी के चेयरमैन का ये कहना है कि आने वाले टाइम पीरियड में automobile sector की जो इंडस्ट्री की ग्रोथ है वो 8% पर एनम के हिसाब से होने वाली है, क्योंकि आने वाले टाइम पीरियड में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की डिमांड बढ़ेगी और इसी के साथ साथ बहुत सारी मेजर कंपनीज की डिमांड जो है वो अभी भी बढ़ी हुई है। फेस्टिवल्स में automobile sector की डिमांड वैसे भी बढ़ जाती है और यहाँ पर कंपनी के रेवेन्यूज जो है वो सबसे ज्यादा हुए हैं। और सेम टाइम पीरियड में अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपैरिजन किया जाए तो दो तीन साल के कंपैरिजन में इस साल का परफॉर्मेंस काफी अच्छा है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। टाटा स्टील का क्वार्टर टू का रिजल्ट भी आ चुका है और टाटा स्टील के क्वार्टर टू के रिजल्ट में प्रॉफिट जो है वो 87% से गिर चुका है। अभी अभी फिलहाल ही टाटा स्टील ने अनाउंस किया था कि स्टील से रिलेटेड सेवन मेजर कंपनीज को एक करने वाले हैं, यहाँ पर मर्जर होने वाला है। लेकिन करंट मार्केट कंडीशन की वजह से इस कंपनी के शेयर्स की प्राइस गिरते गए, क्योंकि यहाँ पर कंपनी का जो रेवेन्यू है वो डे बाय डे कम होते जा रहा था और कंपनी के रेवेन्यू के कम होने की वजह से ही अल्टीमेट प्रॉफिट पर भी असर पड़ा है। और अगर आप टाटा स्टील के शेयर्स में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आने वाले टाइम पीरियड में आप बहुत ही अच्छे रिटर्न कमाएंगे। अगर आपको किसी भी कंपनी के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप lic के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इररिस्पेक्टिव कि lic के शेयर्स गिरते ही जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के पीछे का रीजन ये है कि lic जो है वो इंश्योरेंस कंपनी है और इंश्योरेंस कंपनी के साथ साथ lic एक इन्वेस्टमेंट कंपनी भी है। बहुत सारे कंपनीज में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, तो इसी की वजह से आपको डेफिनेटली lic के शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि lic के शेयर्स इन्हीं सब रीजन की वजह से फ्यूचर में काफी अच्छे रिटर्न देंगे। वो तो करंट मार्केट कंडीशन ही ठीक नहीं है, अराउंड द ग्लोब इन्फ्लेशन बढ़ते जा रहा है, इसके लिए lic के शेयर्स में भी गिरावट देखने को मिली है। तो आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं और होप करता हूं कि आज की वीडियो का कंटेंट आपको वैल्यूबल लगा होगा। अगर आपने आज के इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, इसी के साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए signing off, happy investing and good bye.